मैंने ये पिक्चर एक गुस्से में बनाई है और सावरकर जी के अन्याय को ठीक करने के लिए बनाई है। मेरी इसने किसी ने मदद नहीं की, मैंने अपना घर बेच के पिक्चर बनाई है। आमरण अनशन बहुत लोगों ने किया, मरा कोई नहीं। हर इंसान कभी ना कभी अपनी जिंदगी में अपनी शक्ल शीशे में देखता है और उसको ख्याल होता है कि यार तुझे तो एक्टर होना चाहिए था। मेरे को प्रॉब्लम आई थी जब मेरा घुटना टूट गया था, बीच में पिक्चर शेल्फ हो गई थी, ये प्रोपेगेंडा पिक्चर शेल्फ हो गई थी। <laughs> तो उस नाटक के बाद वो कंपटीशन चल रहा था, उसके बाद मेरी सिस्टर को बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिल गया। सब ऐसे कर रहे हैं, मैं ऐसे बैठा हूं वहां पे। मैंने 23 साल के करियर में 11 साल में एक भी दिन सेट पे नहीं गया हूं शूटिंग के लिए।
नमस्कार, मी ज्ञानदा कदम. माझा कट्ट्यावरती आपल्या सर्वांचं स्वागत. Majha Katta प्रेझेंटेड बाय क्विकहिल आणि Badhekar group, powered by Green Harvest, Bank of Maharashtra, Chandukaka Saraf jewels, Chitale दही, सुधीर मांडके लाईट हाऊस आणि सोनाई पशु आहार. स्वातंत्र्यवीर विनायक दामोदर सावरकरांचा जीवनपट येत्या 22 मार्चला बॉलिवूडच्या सिल्वर स्क्रीनवर येतोय आणि या सिनेमात स्वातंत्र्यवीरांची भूमिका साकारली आहे रणदीप हुडा या अष्टपैलू अभिनेत्यानं. आणि आज रणदीप आपला पाहुणा आहे कट्ट्याचा. भारतीय स्वातंत्र्य चळवळीचा इतिहास ज्या नावांशिवाय पूर्ण होत नाही असं एक नाव म्हणजे स्वातंत्र्यवीर विनायक दामोदर सावरकर. प्रखर राष्ट्रभक्ती, ज्वलंत हिंदूत्व, त्यागाची परिसीमा, तेजस्वी वक्ता, समाजसुधारक आणि उत्तम साहित्यिक काय असतो हे सावरकरांचा जीवनपट पाहून आपल्याला कळतं. मारिता मारिता मरे तो झुंजेन अशी शपथ घेत अगदी शेवटच्या श्वासापर्यंत आपल्या मातृभूमीसाठी समर्पित झालेल्या स्वातंत्र्यवीर सावरकरांचं लार्जर दॅन लाईफ व्यक्तिमत्व सिनेमाच्या चौकटीत मांडणं म्हणजे शिवधनुष्य पेलण्यासारखं, पण हे धाडस दाखवलं रणदीपनं. रणदीप पहिल्यांदा नोटीस झाला तो मान्सून वेडिंग सिनेमातनं. मग once upon a time in Mumbai, Saheb Biwi और गँगस्टर, हायवे एक एक सुलतान या सिनेमातल्या भूमिकांमधनं तो प्रेक्षकांना कायमच चांगली सरप्राईजेस देत राहिलाय. रंगरसियामधली राजा रविवर्माची भूमिका असो, सरबजीतमधल्या सरबजीतची किंवा एका महिन्यात 13.5 कोटी लोकांनी पाहिलेल्या एक्स्ट्रॅक्शनमधल्या साजू रावची, तो मोजकेच रोल करतो पण प्रेक्षकांच्या मनात दीर्घकाळ छाप सोडतो. हाच रणदीप आता स्वातंत्र्यवीर सावरकरांच्या भूमिकेत दिसणार आहे. बॉलिवूडच्या बिग स्क्रीनवर सावरकरांना साकारतानाचा अनुभव कसा होता, आव्हानं कोणती होती, एकाच वेळेला सिनेमाचं लिखाण, दिग्दर्शन आणि नायकाची भूमिका या तिहेरी जबाबदाऱ्या त्यानं कशा पेलवल्या याबद्दल आज थेट रणदीपशी संवाद साधूया. नमस्कार, आपलं खूप स्वागत आहे कट्ट्यावर.
Thank you, thank you, thank you.
Randeep, जब ज्ञानदा सब ये बोल रही थी तो आप बड़ी, मतलब जिस तरह से देख रहे थे वो देखने लायक था,
क्योंकि मैं ध्यान से सुन रहा था कि
हाँ, तो क्या-क्या समझ में आया उसमें से?
मेरी बहुत बड़ाई की, थैंक यू वेरी मच। <laughs> और, अ, सावरकर जी के बारे में आपने बहुत ठीक बोला, वो बहुत ही लार्जर देन लाइफ पर्सनालिटी थे। अ, उनका ये, उनके साथ थोड़ी सी, अ, उनका दुर्भाग्य ये हो गया था कि मराठी बहुत कम लोग लिखते और बोलते हैं। अगर मराठी लोग पढ़ते उनकी बातें, पूरा देश पढ़ता, तो आज उनका व्यक्तित्व, उनका जो औहदा है इस दुनिया में, इस देश में, वो बहुत ज़्यादा होता। क्योंकि मेरे को भी उनके बारे में रिसर्च करते वक्त यही वो रही कि काश मैं इतनी अच्छी मराठी लिख पाता या पढ़ पाता। मैंने पहले कोशिश की कि मैं इसको, अ, मराठी में इसमें कुछ रखूं, काफ़ी मराठी रखूं। मैंने ट्यूशन भी लेनी शुरू की, पर बहुत टफ लैंग्वेज लगी मुझे, क्योंकि मेरे को समझ में आती है पर बोलते वक्त वो एक्सेंट में, और आपका इमोशन भी है, मैं डायरेक्टर भी था तो मुझे बहुत कुछ काम करने होते। अगर सिर्फ एक्टर होता तो शायद मैं इसमें ज़्यादा मराठी बोलता। पर फिर मैंने डिसीजन लिया कि समय आ गया है कि सावरकर जी का जो विशाल व्यक्तित्व है वो पूरे देश तक पहुंचे, जैसा कि महाराष्ट्र में भी है। तो इसीलिए मैंने ये डिसीजन लिए और मैंने मराठी अपनी फिल्म का प्रोमो देखा और मराठी में, और कुछ पिक्चर की मराठी डबिंग सुनी। मेरे को सच में बताऊं तो मराठी में ज़्यादा अच्छी लग रही है। पता नहीं क्या, एक तो मराठी लैंग्वेज मुझे बहुत ब्यूटीफुल लगती है, उसके स्ट्रॉन्ग वर्ड्स हैं। हमारी हरियाणवी भी ऐसी होती है, पर मराठी थोड़ी ज़्यादा लिटरेट लैंग्वेज है, थोड़ा सा लोग, अ, आपकी अपनी लिपि है, हमारी लिपि नहीं होती, हमारा तो एक्सेंट है, जो कि हिंदू, हिंदुस्तानी एक्सेंट को हम लोग थोड़ी खड़ी बोली से बोलते हैं।
वजनदार.
पर हमारे जो वावल्स हैं, हमारे जो काफ़ी शब्द हैं वो, वो हर-, मराठी में भी हैं, पर मराठी में म्यूज़िक हरियाणवी से बेटर है।
अच्छा, सबसे पहला, अ, सवाल तो वही कि, अ, क्यों लगा कि ये फिल्म हम मतलब आप बनाओ, बनाए, अ, स्वातंत्र्यवीर सावरकर के ऊपर, ऐसा क्या हुआ कि ये आपको बहुत अंदर से लगा कि नहीं ये बनानी ही चाहिए?
ये सवाल बहुत लोग पूछते हैं और मेरा एक सिंपल सा जवाब पहले तो ये होता है कि भाई क्यों नहीं बनाए, सबको इतनी तकलीफ क्यों है सावरकर जी पे पिक्चर बनाने पे। दूसरा, जब मुझे ये रोल एज एन एक्टर आया था,
नहीं नहीं, मैं इस मतलब ऐसा है कि क्यों बनाई, मतलब ऐसा कुछ हुआ कि जिसके कारण, जिसके बाद आपको लगा कि अरे नहीं, इनका तो ये इनका काम ऐसा है कि इस पे तो फिल्म बनानी ही चाहिए, ऐसा कुछ इंसिडेंस था, ऐसा कुछ?
हाँ, तो ज-, तो जो, जो जब मेरे पास ये फिल्म लेके आए थे बतौर एक्टर, तो उस वक्त मैं तो इतिहास का काफ़ी वो रहा हूँ, स्कूल में मुझे मैथ्स की जगह हिस्ट्री बेटर लगती थी, वो तो क्लास ट्वेल्थ में मुझे हिस्ट्री, वो साइंस और बायो और मैथमेटिक्स दिलवा के मुझे ऑलमोस्ट फेल ही करा दिया था पेरेंट्स ने। <laughs> पर, आ, तो पर मेरे को लगा अच्छा, पहले तो मुझे लगा मैं दिखता नहीं हूँ इन जैसा, तो वो मुझे पहला डाउट हुआ। पर मैं कहा चलो देखते हैं। तो एक्चुअली में मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे भी नहीं पता। तब मेरा थोड़ा सा वो वीर सावरकर, काला पानी, इसके अलावा ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। फिर मैंने जब पढ़ना शुरू किया तो मोस्टली इतिहास की किताबों में, जो कि अंग्रेज़ी की किताबें पढ़ी मैंने शुरू में, जो कि एक तकबे के लोगों ने लिखी थी, उसके अंदर सशस्त्र क्रांति, सावरकर जी को छोड़ो, पूरी सशस्त्र क्रांति, आर्म्ड रेवोल्यूशन का बहुत ही कम विवरण होता था। और उसके बाद कि ये ये भी थे, इन्होंने कोशिश की, ये कुछ नहीं कर पाए। फिर मैंने देखा कि यार इतने लोगों को फांसियां दी, जेल, काला पानी जैसे मैंडले भेजा, यमन भेजा, और तोपों पे लग, लगा लगा के उड़ाया, तो ये लोग कुछ नहीं कर रहे थे तो क्यों किया ये? फिर मैंने उसमें जब डीपर रिसर्च की, मैं और उसमें किताबें पढ़ने लगा, फिर कुछ नई किताबें आई, विक्रम संपत साहब की आई, पुरंदरे जी की पढ़ी, फिर मैंने नेशनल आर्काइव्स देखी, फिर मैंने काला पानी में अपना पोर्ट ब्लेयर में कांटेक्ट किया उनको कि भाई क्या क्या क्या, तो वो सब पढ़ने के बाद फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार कितने बड़े आदमी थे, इनकी उपलब्धि हमारे देश में कितनी बड़ी है, कितना इनका महत्व होना चाहिए। फिर मैंने एक, जब वो लिखा तो फिर मेरे को पति, पता चली कि चीज़ें कि इनकी कहानी हम तक, फिर मेरे पे सवाल उठने लगे कि क्यों नहीं पहुंची, जो कि मेरे ट्रेलर का हैशटैग है, हु किल्ड हिज स्टोरी, क्यों इनकी कहानी हमारे स्कूलों में महाराष्ट्र के बाहर, पब्लिक डिस्कोर्स में क्यों इनको सिर्फ एक लालछना, पॉलिटिकल लालछना लगा के छोड़ देते हैं। तो उस चीज़ से फिर मुझे गुस्सा आने लगा कि यार ये तो अन्याय हुआ है उनके साथ, और मेरी अब मेरा कर्तव्य बनता है कि इनको न्याय मैं दिलाऊं।
मैंने आपके कुछ इंटरव्यूज़ देखे, तो एक इंटरव्यू में कहीं तो आपको पूछा कि सावरकर को माफ़ी वीर कहते हैं, तो आपने कहा कि कोई मा-, माफ़ी वीर बोलेगा तो मैं थप्पड़ मारूंगा।
जी,
तो इतना, इतना ये
क्योंकि गुस्सा आता है मुझे कि उनके सच को इतना क्यों टेढ़ा किया जा रहा है, क्यों उन पे इतनी लालछना लगाई जा रही है। और जिन्होंने बोला है उनकी दादी ने उनके लिए खुद पोस्टल स्टैंप निकाली, उनके मरने पे इतना बड़ा स्टेटमेंट दिया कि वो बहुत ब्रेव थे और, और, और उनका योगदान ना सिर्फ देश की स्वतंत्रता में पर देश को फॉर्म करने में बहुत बड़ा था। ये कोई नहीं बोलता है। एक्चुअली सारा चक्कर हुआ था पॉलिटिकली जब 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट जब गांधी जी ने शुरू किया, जिसमें सभी लोग बढ़िया बढ़िया जेलों में बड़े आराम से, गांधी जी तो आगा खान पैलेस में रहते थे, पूरी कांग्रेस पार्टी जेल में चली गई।
उन्होंने अरेस्ट कर दिया, वो अपने आप को वो दे दिया। तो ये जो क्विट इंडिया हुआ, इसको सावरकर जी स्प्लिट इंडिया बोलते थे, क्योंकि बाहर पार्टी जो मुस्लिम लीग थी वो और स्ट्रांग हो गई। फिर उन्होंने अपनी पाकिस्तान की मांग मनवा ली। और आज़ादी से पहले तीन मेजर पार्टियां थी sir, Muslim League, Indian National Congress और हिंदू महासभा। मुस्लिम लीग के सारे ज़्यादातर लीडर चले गए पाकिस्तान। हिंदू महासभा जब बची, जब गांधी जी की असैसिनेशन हुई तो पहली चिट्ठी आई थी कि सावरकर जी को अरेस्ट नहीं करना चाहिए, बहुत बड़ी हस्ती हैं, अगर जुडिशियल प्रूफ हो तो ही आगे बढ़े। फिर एक मीटिंग हुई कहीं पे, फिर आया कि जुडिशियल प्रूफ ना होने के बावजूद भी उनकी हिस्ट्री और आइडियोलॉजी से ये हो सकता है। <clears throat> इस बात पे उन्होंने उनको अरेस्ट किया। इस चीज से, इस लालचना से हिंदू यूनिटी और हिंदू महासभा दोनों विलीफाई हो गई, क्योंकि आर्टिकल में हेडलाइंस ये आती थी कि गांधी जी को हिंदू ने मारा है, एक इंसान ने नहीं मारा है, एक नागरिक ने नहीं मारा है, एक हिंदुस्तानी ने, एक हिंदू ने मारा है। उससे बिल्कुल हिंदू फाई, हिंदू महासभा विलीफाई कर दी उन्होंने, बिल्कुल उसको एक विलन बना दिया। और 1952 इलेक्शन में वो लोग ऑलमोस्ट अनअपोज जीत गई इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो ये एक मेरे हिसाब से मुझे ये एक षड्यंत्र लगता है उनके उस टाइम की, क्योंकि लाखों हिंदू पाकिस्तान से इंडिया आए थे। कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो प्रॉमिस थी एक पीस की, पार्टिश-, पीसफुल पार्टीशन की, वो टूट गई थी। एक मिलियन लोग मरे थे उसमें, 10 से 20 मिलियन लोग डिस्प्लेस हुए थे। तो लोगों में कांग्रेस के प्रति अनरेस्ट था। पर ये एक जो एक मास्टर कार्ड हो, जिसको बाद में उन्होंने कपूर कमीशन बिठाई उनके मरने के बाद, और उसने कोई जुडिशियल कमीशन नहीं थी, बस एक वो कांटा सा, the, the needle of suspicion still hangs on him, कोई जुडिशियल वो नहीं था। फिर अब 2018 में जाके सुप्रीम कोर्ट में किसी ने पीआईएल फॉर्म की, फाइल, फाइल की थी, तब उन्होंने बोला कि they upheld the decision of 1949 की जो इनकी जो जजमेंट थी कि ना ही कोई प्रूफ था, कोई कनेक्शन ही नहीं बना पाए इस षड्यंत्र से उनका।
अ, ये जो फिल्म है ये, अ, मतलब शुरू कहाँ होती है और कहाँ ख़त्म होती है?
ये फिल्म शुरू होती है अठारह सौ सत्तानवे, हाँ, नाइन्टी सेवन, एटीन नाइन्टी सेवन में शुरू होती है और 1950 में ख़त्म होती है। 1997 में पहली बार प्लेग आया था और वो बॉम्बे डॉक से महाराष्ट्र में पहले आया था और अगले 20 साल तक किसी ना किसी हिस्से में देश के प्लेग रहा था। तो उस वक्त यहाँ कमिश्नर होते थे डब्ल्यू सी रैंड, उनको उन्होंने, अ, अ, औरतों के साथ भी अत्याचार किया था, मंदिर वंदिर तोड़ दिए थे, लोगों के घर तोड़ दिए थे, लोगों को डिटेंशन कैंप्स में डाल दिया था। तो वो अत्याचार देखते हुए चाफेकर बंधुओं ने उनको मारा, उनको और लेफ्टिनेंट आयस्ट को। जब उनकी फांसी हुई तो वहां से सावरकर जी के ने एक शपथ ली कि मैं शिवाजी महाराज की तरह इनको मार मार के भगा दूंगा या चाफेकर बंधु की तरह मारते मारते मर जाऊंगा। वो अष्टभुजा देवी के आगे उन्होंने शपथ ली थी। वहां से उनकी लाइफ का एक कोर्स एकदम से बदल गया और उनके पूरे परिवार के साथ अत्याचार हुआ। नारायण राव जो छोटे भाई थे, कितनी बार जेल गए। वो डॉक्टर थे, पेशेंट नहीं आते थे कि उनका नाम सावरकर है। उनकी बीवी के ऊपर क्या गुजरी होगी। उनका एक बच्चा था जब वो लंदन में पढ़ रहे थे, प्रभाकर, वो मर गए। यहाँ बीवी अकेली, वहां पे वो वापस नहीं आ पा रहे हैं। फिर उनके बड़े भाई को सजा हुई, बाबा राव सावरकर, जो कि मेरे ख्याल से उनके ऊपर भी एक अलग से पिक्चर बन सकती है। वो काला पानी गए, उनको, अ, पीट, अ, पंडित जैक्सन के मर्डर में और एक्सप्लोसिव्स के मैनुअल्स उनके पास मिले, पिस्तौल विस्तौल से कनेक्शन बन गया उनका, उनको भेजा। फिर उसके पहले तिलक जी को भेज दिया, क्योंकि खुदीराम बोस ने जब फोड़ा था तो सब ने उनको बोला था कायर है, ये है, वो है। तिलक जी ने बोला कि बहादुर है। तो तिलक, तिलक जी को ये भारत से मेंडले बर्मा भेज दिया गया। जो भी शस्त्र उठाता, जो भी कुछ करता, जो भी हार्ड लाइनर होता, गरम दल वाले होते, उनको छोटी सी बात पे भारत से बाहर भेज देते थे, ताकि वो बाकी लोगों को तो छोड़ो, जेल में भी लोगों को इन्फ्लुएंस ना कर पाए। चापेकर बंधु को उन्होंने फांसी लगाई, वासुदेव फड़के को फांसी एकदम नहीं लगाई। फड़के जी ने पहले अठारह सौ सत्तावन के बाद फड़के जी पहले थे जो बड़े लेवल पे जिन्होंने अंग्रेजों को मारना लूटना शुरू किया था। वो बहुत ही, उनकी तो कहानी बहुत ही रोमांचक है। उनकी मुखबरी हुई, पकड़े गए, पर उनको फांसी नहीं दी। तीन साल उनको यमन में रखा और चुपके से फांसी लगा दी, क्योंकि हीरो ना बन जाए। चाफेकर बंधु को उन्होंने फांसी दी, हीरो बन गए, विनायक सावरकर पैदा हो गया। इसीलिए मेरा मानना है कि विनायक दामोदर सावरकर को अंग्रेजों ने फांसी नहीं दी। दो उम्र कैद दी, 25-25 साल की, to be served one after the other, 50 साल, 1960 में छूटने वाले थे वो जेल से। तो कई लोग बोलते हैं कि भगत सिंह जी से उनका कंपैरिजन करते हैं। भगत सिंह जी को फांसी हो गई थी, ये तो 27 साल का लड़का, आज की उम्र में, आज के दिन में तो लड़का ही हो गया, उस टाइम में आदमी हो जाता था।
हम्म।
और 27 साल का लड़का 50 साल के लिए जेल जा रहा है, पढ़ा लिखा, अ, अ, क्रांतिकारी ख्यालों वाला, ना सिर्फ, अ, अ, क्रांति में पर समाज सेवा में, सोशली कल्चरली कितना रिफॉर्मर लिखने वाला इंसान। वो क्या आपको क्या लगता है वहाँ जाके अच्छा अभी हनीमून पे आ गए, अभी लेटो सेल में आराम से, बाहर सी है, समुंदर है, ऐसे नहीं ना। उनकी तो आत्मा तिल मिला रही थी वहाँ पे कि मैं किस काम का हूँ देश के। तब उन्होंने ये सब लिखना शुरू किया था, साम दाम दंड भेद, कैसे भी करके यहाँ से निकलना है, क्योंकि यहाँ तो कुछ भी नहीं है, यहाँ तो एक कांटा लग गया लाइफ को, कोई देश को योगदान ही नहीं था। फिर उन्होंने सबसे बड़ी उपलब्धि क्या की, 1907 के आसपास उन्होंने 1857 सिपाही म्यूटनी को लिख दिया, 1857 भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम, रिसर्च करके कि कहाँ कहाँ पे अलग-अलग, अ, राज्यों में भारत के लोगों, लोगों ने शस्त्र उठा के क्रांति करने की कोशिश की थी, अंग्रेजों को भगाने की कोशिश की थी। वो किताब फिर एक बाइबल बन गई, बाइबल नहीं बोलना चाहिए, पर वो एक किताब एक, एक, एक मैनुअल बन गई जिससे सभी प्रेरित होते थे। एच एस आर ए में चले जाओ आप, ऐसा, ऐसे ऐसा H S R A Hindustan Socialist Republican Army की आप ज्वाइन ही नहीं कर सकते थे अगर आपने किताब नहीं पढ़ी होती थी। उसके हेड थे चंद्रशेखर आज़ाद और उसके मेंबर थे भगत सिंह। भगत सिंह ने उनकी किताबें अंग्रेजी में दोबारा पब्लिश करके कॉलेजों में बांटते थे। जब नेताजी की, अ, आज़ाद हिंद फौज बनी तो उसके अंदर वो लोग, अ, अ, आपको यूनिफॉर्म मिलती थी, जूते मिलते थे, कंबल मिलता था, बंदूक मिलती थी और ये किताब मिलती थी। तो उनका जो ये नज़रिया बदलने की जो उनकी वो थी, और ये पहली किताब थी जो छपने से पहले बैन कर दी थी कर्जन वाइली ने, जो वहाँ के सीक्रेट सर्विसेज के हेड थे, कोपनहेगन में छपी थी। वहाँ से बंदूकें स्मगल की जा रही थी, बॉम्ब मैनुअल भेजे जा रहे थे, सीक्रेट सोसाइटी, यूरोप के सारी सीक्रेट सोसाइटी से संपर्क हो गया था, अ, अमेरिका में सीक्रेट सोसाइटीज बन गई थी, यहाँ पे, अ, अभिनव भारत था, यहाँ पे मित्र मेला बनाया, फिर अभिनव भारत बनाया, ऐसे ही बंगाल में, अ, पंजाब में, मद्रास प्रोविंस में, सब में बातें शुरू हो गई थी, कॉरेस्पॉन्डेंस शुरू हो गए थे।
नहीं, सावरकर जी के पूरे उनकी जो जीवनी है उसमें बहुत सारे ऐसे प्रसंग भी है, बहुत ड्रामेटिक और रोंगटे खड़े करने वाले।
मैं को एज अ फिल्म मेकर मैं तो पागल हो गया था ऐसे, मुझे, मैं कहा यार इसको क्या मतलब क्या जिंदगी।
हम्म।
मैं उनको, उनको मैंने ड्रामेटिकली दिखाया है, लार्जर देन लाइफ, थोड़ा हीरो है अपने,
रणदीप, इसलिए मुझे ना तब से सवाल, अ, मेरे मन में आ रहा है कि सावरकर जी को हम लोग जो मराठी समाज है वो स्वातंत्र्यवीर है इसलिए तो मानते ही है, आदर करते हैं, लेकिन वो लेखक थे बहुत बड़े, वो बहुत बड़े कवि थे, मराठी भाषा को तो कितना समृद्ध किया है उन्होंने।
हाँ, सागरा प्राण तळमळला।
हाँ, तो वो कैसे आते हैं फिल्म में, ये जो उनके व्यक्तित्व के पहलू है।
हाँ, ये जो फिल्म में मेरा, मेरे को क्या हुआ, एक तो स्क्रीन पे लिखना और कविताएं बोलना मेरे लिए समय नहीं था। मैं तिरपन साल की सशस्त्र क्रांति की कहानी बता रहा था जिसमें हमारे देश की पॉलिटिक्स भी थी, जिसमें हिंदुत्व भी था, हिंदू मुस्लिम भी था, विभाजन भी था, गांधी असैसिनेशन भी थी। तो मैं इसमें उनकी पोइट्री तो सबने पढ़ी ही है, मैंने इसमें उनकी पोइट्री डाल नहीं पाया हूँ, पर उन्होंने काला पानी में छः हज़ार, अ, कविताएं लिखी थी जो दीवार पे लिखते थे, वो वेट करते थे कि कुछ गलती हो जाए ताकि उसका पोथा मार दें, आके एक और लिख दें, और याद कर लेते थे। पर इसमें मैंने उनके दिल से कही हुई ने मजसीने परत मातृभूमिला सागरा प्राण तळमळला, ये मैंने जब उनका बेटा मरता है तो मैंने वो एक अलग तरीके से बताई है, क्योंकि वो कहानी शुरू ऐसे होती है, एंड में, अ, वो आती है कि, अ, आंग्ल भूमि भयभीता रे, अबला ना माझी ही माता रे, एक कठिन आता रे, अ, अगस्तस आता रे, अ, तो एक क्षणी तुझ प्याला। तो वो मैंने वो ऐसे लिखी है, where I connect him very it's a काफ़ी मैंने, अ, एक क्या होता है ना, जितनी भी, अ, अ, बायोपिक्स बनती है यहाँ पे, वो एक भाषण सा हो जाता है, देशभक्ति का भाषण, स्वतंत्रता का भाषण। और मुझे हमेशा लगा कि ना इसमें एंगेजमेंट कम होती है, तो मैंने चीज़ें दिखाई हैं कि कैसे, किस रीज़न से क्या हुआ। कोई भी इंसान अपनी परिस्थितियों का एक रिजल्ट होता है, सरकमस्टेंसेस का। तो इन, इनकी कैसे कैसे सोच बदली, ये कैसे कैसे कहाँ गई, तो मैंने वो सारी सरकमस्टांसेस क्रिएट किए हैं जिसमें कि इनकी बदलाव की सोच आए। तो इनका पूरा व्यक्तित्व मैंने, इनकी जितनी भी आ, आपने वाजपेयी जी की वो सुनी होगी, सावरकर माने तेज, वो जितनी त बोला है ना उन्होंने, वो सारा फिल्म में है। <laughs>
और एक बात पूछनी थी कि कोई भी एक्टर अगर, अगर कोई बायोपिक कर रहा है तो वो जनरली कंसंट्रेट करता है उस भूमिका पे कि एज ए एक्टर मुझे क्या करना है।
जी जी
आपने तो लेखन भी किया है इस सिनेमा में, आपने डायरेक्शन भी किया है, तो ये चैलेंजेस कैसे उठाए आपने और वो अनुभव कैसे था?
जी जी जी। आ, अनुभव बहुत, आ, मज़ेदार भी था और कठिन भी था। जब से सावरकर जी मेरी ज़िंदगी में आए, मेरी काला पानी की सज़ा हो गई। <laughs> मैंने, मैं दिन रात दो साल से वही कर रहा हूँ। तो, जब, अ, और इसमें मैंने अपने ऊपर एज एन एक्टर सबसे कम ध्यान दिया, पर क्योंकि मैं इतने सालों से बिना मॉनिटर देखे एक्टिंग कर ही रहा था, एक अपना जजमेंट रहता है, और मुझे, मैं ही लेखक भी था, सहलेखक, तो मुझे पता था कि मुझे एग्जैक्टली क्या चाहिए और सावरकर जी के कौन से पहलू को किस सीन में किस तरीके से आना है। जब मैं इसमें जुड़ा था तो पहले तो इसका कुछ ढंग की स्क्रिप्ट ही नहीं थी, तो मैं इतना पढ़ चुका था, तो मैं बोला, और मैं 30 किलो वजन घटा चुका था। मैं तो
नहीं, लेकिन ये कब लगा कि मतलब सावरकर जैसा मैं दिखता नहीं हूँ से मैं ही सावरकर दिखता हूँ, ये कब हुआ?
ये एक अजीब ही चीज़ होती है सर। मैं चार्ल्स शोभराज में चार्ल्स शोभराज जैसा दिखता हूँ, <laughs> आ, मैं इंस्पेक्टर अविनाश में अविनाश जैसे दिखता हूँ, सरबजीत में सरबजीत जैसा। ये पता नहीं कैसे होता है सर, मुझे भी इसका वो नहीं है। आप वो ख्यालातों में डूबते रहते हैं। और फिर मेरी जो मेकअप आर्टिस्ट हैं, जिन्होंने सभी की पिक्चर में लुक्स बनाई हैं, जो कि काफ़ी रियल रिजेम्बलेंस लग रही है, तो वो धीरे-धीरे आप ढूंढते हैं कि क्या मेरे जैसे ये चीक बोन्स सावरकर जैसे हैं, मेरा जावड़ा सावरकर जैसा है, तो उसको इन्हेंस करके फिर मैंने पूरे बाल उड़ा लिए अपने। मैं कहा यार कौन वो लगातार घूमेगा, टाइम ही नहीं है। मैं तो डायरेक्शन में, मेरा मेकअप चलता रहता था और मैं डायरेक्शन करता रहता था ऐसे करके, हाँ जल्दी कर जल्दी कर। <laughs> तो, तो बहुत ही कठिन वो प्रोसेस रहा। पर इसमें देखिए मुझे सभी ने बोला, सावरकर जी की फैमिली से भी मैं मिला, सभी ने बोला देखिए उनके, उनके साथ जो भी जुड़ता है उसको तकलीफ होती है पर देता बहुत है।
हम्म।
आज इतने उनके जाने के इतने साल बाद इस देश को जो गवर्नमेंट, जिस पे रूलिंग गवर्नमेंट उनके थॉट प्रोसेस की है, कोई सोच भी नहीं सकता था जब ये देश आज़ाद हुआ और जो इतिहास लिखा गया, कभी कोई सोच भी नहीं सकता था कि ऐसा हो सकता है।
हम्म।
आज फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली वो आप डिसाइड करो, सावरकर जी इज मोर रेलेवेंट।
लेकिन ना मतलब अभी ये हो रहा है कि अब ये गवर्नमेंट आई है तो चलो अब इस टाइप की फिल्में बनाते हैं, तो आपके ऊपर भी इस तरह के एलिगेशंस हुए होंगे कि चलो अब बह रही है गंगा तो हाथ धो लो।
देखिए अब कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, कह लो भाई, मैं जानता हूं अपनी असलियत। मैंने ये पिक्चर एक गुस्से में बनाई है और सावरकर जी के अन्याय को ठीक करने के लिए बनाई है। मेरी इसने किसी ने मदद नहीं की, मैंने अपना घर बेच के पिक्चर बनाई है। तो आप किस, किस प्रोपेगेंडा की बात कर रहे हो? कौन 30 किलो वजन तोड़ के अपना एक एक डेढ़ डेढ़ साल लगाता है प्रोपेगेंडा पिक्चर में सर?
जो हाथ धोना होता है ना, वो बहुत जल्दी धुलता है और छिटक भी जाता है, ड्राई भी हो जाता है, सेब भी आ जाता है उस हाथ में। तो ये वो काम नहीं है, पर आप भाई डेमोक्रेसी है, आपकी सोच, आप जो भी समझे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
रणदीप सर, अ, आपका सावरकर जी पे अध्ययन मैंने अभी तक सुना, आपका अध्ययन काफ़ी अच्छा है ऐसा मुझे लगा।
जी।
सो, और आपने उनके, अ, अभी हिंदुत्व का भी विषय निकला था। सो, मेरा ये सवाल आपसे है कि सावरकर जी का हिंदुत्व जो आज तक विवादित ही रहा है, सावरकर जी का जो हिंदुत्व है, उस, उनकी जो परिभाषा है, उन, उस परिभाषा को आपने आपकी म-, मूवी में किस तरह से उतारा है और उस परिभाषा पर आपकी क्या राय है?
तो <clears throat> हिंदुत्व को मैंने कैसे दिखाया है, हिंदुत्व क्योंकि आइडियोलॉजी है। इस पिक्चर में मैंने थोड़ी मॉडर्न टेक्निक्स यूज़ की हैं। मैं गांधी, एक उनकी विजयदशमी की डिबेट भी गांधी और गांधी जी और सावरकर जी दोनों ऑडियंस को देख के बात करते हैं, डायरेक्ट आपसे बात हो रही है। सिमिलरली हिंदुत्व को भी मैंने ऐसे ही दिखाया है। वहाँ पे खिलाफत मूवमेंट शुरू हो गई थी जो कि कैलिफेट मूवमेंट थी। टर्की के कैलिफ को, ऑटोमन एम्पायर का जो कैलिफ था, उसको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद उसकी पावर कम कर दी। कहीं भी दुनिया में कोई कुछ नहीं बोला, कोई मुस्लिम कंट्री भी नहीं बोला। सिर्फ राय बरेली के दो अली भाई थे जिन्होंने ये कैलिफेट मूवमेंट शुरू की, जो कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट थी कि अगर आप वो कैलिफ की पावर नहीं दोगे तो हम कोऑपरेट नहीं करेंगे। और गवर्नमेंट जॉब में बहुत मुस्लिम्स होते थे उस वक्त। अभी गांधी और मुसलमान लोग, अ, डेमोक्रेसी में जुड़ नहीं रहे थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस में जुड़ नहीं रहे थे, क्योंकि उनको लगता था कि वो अल्पसंख्यक हैं तो डेमोक्रेसी में तो जीत बहुसंख्यक की ही होती है, राइट। तो उनका मानना था कि अंग्रेज गए थे, आए थे तो सल्तनत थी, जाएंगे तो सल्तनत होगी। अब इस बात पे बातचीत शुरू हो गई और पैन इस्लामिक एक इन्वेजन का एक माहौल बन गया खिलाफत के बाद। उस वक्त सावरकर जी ने हिंदुत्व लिखा था और उसको मैं डायरेक्ट ऑडियंस को बताता हूं क्या है। हिंदुत्व एक राजनैतिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक इतिहास है, किसी धर्म का नहीं है। जो हिंद को माने, अपना माने, वो हिंदू है। अब उनसे पूछा कि हिंदू मतलब हिंदू धर्म? बोलते नहीं, हिंदुत्व मतलब हिंदू धर्म नहीं है। हिंदुत्व और सनातन धर्म भी हिंदू धर्म का केवल एक हिस्सा है। इसमें लिंगायत हैं, आर्य समाजी हैं, सिखों को भी हिंदू बोलते थे वो। अब उनसे पूछा कि ये पता कैसे चलेगा? बोला भारत में, आ, आप, आ, सिंधु से, आ, रिवर तक, आ, स-, समुंदर तक आप कहीं भी किसी को भी शेक्सपियर की किताब दिखा दो और रविंद्रनाथ टैगोर की किताब दिखा दो, सब ये लोग बोलेंगे कि शेख, आ, रविंद्रनाथ टैगोर की किताब हमारी है।
आसेतु हिमाचल।
बोला, बोला फिर भी समझ में नहीं आया लोगों को। मैंने फिर समझाया है कि जो इसको अपनी पितृभूमि, मतलब अपने पूर्वजों की जमीन, मातृभूमि मतलब यहाँ का खान पान, वेशभूषा, त्योहार को अपना माने, वो हिंदू है। और सबसे जो प्रॉब्लम लोगों को होती है वो लास्ट क्लॉज से होती है, जहां पे पैन इस्लामिक इन्वेजन को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने क्लॉज ऐड किया था कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस पे ज़्यादातर मुस्लिम, मुस्लिम थे ब्रिटिश फौज में, तो अगर धर्म के नाम पे हमला होगा तो क्या ये उनके साथ लड़ेंगे या देश के लिए लड़ेंगे? तो उन्होंने बोला कि ये आपकी पुण्य भूमि भी होगी। पुण्य भूमि कर्म भूमि एक ही है, आपकी पुण्य भूमि होगी, जो ये सब माने वो हिंदू है। ये थी सावरकर जी की इन अ नटशेल पूरा उनका हिंदुत्व का। अब आप करें आज के में क्या है, सावरकर जी की हिंदुत्व की थॉट थी एक नेशन फॉर्मिंग आइडेंटिटी, एक सिविलाइजेशनल आइडेंटिटी। अब उनका अखंड भारत तो रहा नहीं, वो उनका सपना पूरा हुआ नहीं। अब जो भारत में हिंदुत्व है वो अपनी संस्कृति, संस्कृति के प्रति प्रेम, उस पे गर्व महसूस करना, एक पूरे देश को जोड़ने का आज वो काम कर रहे हैं। वो आज भी गलत हैं जो कहते हैं कि हिंदुत्व और हिंदू धर्म एक चीज है, वो नहीं है।
रणदीप, हा जो अभ्यास आहे तुझा एवढा, तो या सिनेमाच्या निमित्ताने झालाय की तुला पर्सनली या सगळ्याबद्दल पहिल्यापासून आवड होती?
जब मैंने पिक्चर शुरू की तो मुझे कुछ नहीं पता था, ये सब मैंने इसको पढ़ा है, डीपली पढ़ा है, और मैंने लार्जर हिस्ट्री थोड़ी पढ़ के देखी है। देखो, इतनी मैंने हिस्ट्री पढ़ ली और ये हिस्ट्री की क्लास नहीं और ये पिक्चर भी कोई हिस्ट्री का भाषण नहीं है। मैंने एक पूरा क्रोनोलॉजिकली उनका बनाया, ड्रामेटिक पॉइंट्स विद डेट्स की कैसे स्क्रीन पे चलेगा। उसके बाद मैंने एक पूरी हीरो वाली ड्रामेटिक गुड म्यूजिक शॉट्स बड़े-बड़े ये वो एक बहुत ऐसी पिक्चर बनाई है जिसको देख के आपको अपने देश पे, अपने वीर पे और अपने पूरे उस पे आपको गर्व महसूस होगा और लगेगा कि ऐसे हम भी ऐसे दिख सकते हैं। अमेरिकनों ने क्या किया है, अमेरिकन क्या करते हैं, उनकी सबसे अच्छी फौज है, वो कभी बुरा नहीं करते, वो अमेरिकन मीन्स गुड, ये उन्होंने पूरे दे-, पूरी दुनिया में फैलाया हुआ है। वियतनाम में क्या हुआ था भाई, अफगानिस्तान में क्या हुआ था, है? तो ये एक चीज है जो वो अपने हीरो सेलिब्रेट करते हैं, हम पूरी दुनिया को दिखाते हैं, हम अपने हीरोज को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं आपस में। मेरे को एक बताओ कि एलियन जो है वो हमेशा अमेरिका में ही क्यों लैंड होते हैं? आप कोई भी पिक्चर उठा लो, अमेरिका में लैंड, अरे और कोई देश ही नहीं है क्या? उन्होंने तो ऐसा वो बना दिया है, कोका कोला दे रखा है सबको भाई, तो यही चीज हमें अपने उ-, उस पे गर्व करके एक लेवल की अच्छी पिक्चरें बनानी चाहिए, जिससे कि हमारा इतिहास, हमारा, हमारा देश का गौरव भी दुनिया तक पहुंचे।
लेकिन फिर ये सब होते हुए भी सावरकर माने बहुत बड़ी जिम्मेदारी, क्योंकि आपको पता है कि मराठी समाज में लोगों के बहुत मन के पास है सावरकर का चरित्र, स्वातंत्र्यवीर सावरकर।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ी।
तो इस जिम्मेदारी का एहसास आपको कब हुआ और वो, अ, उसके लिए अभी फिल्म तो रेडी है, आपने किसी को दिखाई, मतलब जस्ट कि कुछ, कुछ कमियां न, ना रह जाए?
मुझे फिल्म किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है, मैंने बनाई है, मेरा, मेरा इंटरप्रिटेशन है। सेंसर बोर्ड को दिखानी पड़ेगी वो बात अलग है।
पॉलिटिकल सेन्सॉरशिप.
हाँ।
Political censorship, no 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 no, क्यों? मैं, मैंने पिक्चर बनाई है भाई, मैंने अपना पैसा लगा के बनाई है, किसी ने पैसा दिया होता तो देखो आके, क्या प्रॉब्लम है? तो उसमें कुछ नहीं है। पर आप, मैं एज अ कलाकार वैसे भी अपने काम की तरफ बहुत जिम्मेवार हूँ, ठीक है। मैंने जिम्मेवारी से ये पिक्चर बनाई है और मैंने एक इंसान जो वीर दामोदर सा-, विनायक दामोदर सावरकर के पीछे एक इंसान भी है, वो सिर्फ एक छवि नहीं है, वो बेटे भी थे, बाप भी थे, पति भी थे, भाई भी थे, दोस्त भी थे, बीमार भी थे, कष्ट में भी थे। तो वो सारे ह्यूमन जो एस्पेक्ट होते हैं वो मैंने पिरोए हैं एक लार्जर हिस्ट्री में। अगर उनका इंसान वो थे कौन, अगर वो पिक्चर देखने के बाद पता ना चले और सिर्फ हाईलाइट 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 दिखा दें तो क्या है। डॉक्यूमेंट्री देख लो यार, बहुत अच्छी अच्छी है यूट्यूब पे सावरकर जी के बारे में। मैंने बनाया ड्रामा जिसमें ह्यूमन आगे है।
एक मराठी में फिल्म बनी थी और जो सावरकर भक्त बहुत बड़े, हाँ, सुधीर फड़के उन्होंने, हाँ, और वो बहुत बड़े सावरकर भक्त थे, तो उन्होंने बहुत साल लगे।
<coughs> हाँ, वो फड़के साहब ने बनाई थी, सॉन्ग राइटर लिरिसिस्ट थे, हाँ, उनको भी कई साल लगे थे, चंद, चंदा ले लेके बनाई थी। सावरकर जी की पिक्चर में जो हाथ डालता है बेचारे का उसका सबक तो लिया जाता है, <laughs> उसकी पेशेंस टेस्ट की जाती है।
तो देख ली वो फिल्म, देखिए
मैंने उसके पार्ट्स देखे हैं, मैंने पूरी नहीं देखी है वो फिल्म। मैं इसलिए भी नहीं देखना चाहता था कि कहीं मेरे को वो ज़्यादा इंस्पायर ना कर दे।
सावरकर और गांधी जी के जो उनकी ज़िंदगी है, तो उसमें एक जो चीज़ है, मतलब वो गांधी जी हमेशा अहिंसा के पुजारी रहे और उनका, उन, उनकी जो ज़िंदगी ख़त्म हुई हिंसा से।
जी, ये बात कोई नहीं मान, सुन, सोचता नहीं है।
और दूसरा, और दूसरा ये हमेशा रिवॉल्यूशनरी और हिंसा उनको कुछ वर्ज नहीं थी, लेकिन उन्होंने, हाँ, मतलब तो प्रायोपवेशन की, मतलब, अ, फास्ट अंटिल डेथ।
आमरण अनशन किया। ये, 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 ये नोटिस मैं एंड में करता हूं लोगों के लिए, पिक्चर में कैप्शन में मैं आता हूं कि आयरॉनिकली जो अहिंसावादी थे वो गोली से मरे और जो हिंसावादी थे उन्होंने फास्ट अंटिल डेथ किया।
तो हम्म,
ये मैं इसलिए भी बोलता हूं ताकि लोग सोचें। आमरण अनशन बहुत लोगों ने किया, मरा कोई नहीं।
सिर्फ सावरकर जी ने त्याग दिया, ये बात बहुत सोचने की है। तो एक बायस है ना वो आपको, मैं पिक्चर आपके लिए सवाल छोड़ा है, पिक्चर में मैं उनको वीर नहीं बोलता हूँ। आप पिक्चर देखो, घर जाके उनको वीर बोलोगे या नहीं बोलोगे, आपके ऊपर है। मैंने पिक्चर थोड़ा सवाल बनाई है, मैंने पिक्चर में सवाल उठाए हैं लोगों के लिए, डायरेक्ट उसको आंसर नहीं कर दिया, मैं कई बार लाके छोड़ देता हूँ, अब आप उसको देखो। मैं एंगेजमेंट चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि पिक्चर एक मूवमेंट बने जो कि ना कि सिर्फ सावरकर जी की जीवनी, उनका बलिदान, उनका योगदान लोगों तक पहुँचे, बल्कि ऐसे हज़ारों और लोग हैं जिनके ऊपर ये उनकी कहानियाँ बाहर आनी चाहिए। फिल्में तो अब देखो बहुत एक कमर्शियल एक सेटअप भी होता है, पैसे भी लगते हैं, रिटर्न बिजनेस भी है, कला कला नहीं है। मैंने देख लिया, मैं प्रोड्यूसर बन गया हूँ, आटे दाल का भाव मुझे पता चल गया है, तो, तो वो भी है, तो उन पे भी पिक्चरें बने।
रणदीप जी, हालांकि आपने दो बार जिक्र किया है, 30 किलो वजन आपने घटाया, लेकिन सावरकर का प्रखर राष्ट्रवाद और उसी टाइम वो एक कवि मन के आदमी थे, मृदु थे, तो इस चीज को ढालने के लिए अपने खुद में आपने जो वजन घटाते समय क्या-क्या चीजों का ख्याल रखा था आपने?
जी देखिए, एक तो ये वज़न मैंने सरबजीत के लिए भी घटाया था, पर इसमें तो थोड़ी अति हो गई यार। आ, मेरी बहन जो है वो न्यूट्रि वो है इंटरनल मेडिसिन की डॉक्टर हैं, जिनका स्पेशलिटी न्यूट्रिशन है। तो वो आप उसके हिसाब से, मैं उनके हिसाब से करता था। सरबजीत ने भी उन्होंने हेल्प की थी मेरी हर पिक्चर में, कि यार अभी मुझे इतना वेट गेन करना है, इतना मोटा लगना है, इतना पतला लगना है, क्या क्या करूं। पहली बात तो उसको यही जाता है। तो आ, इसके अंदर आ, आ, मेरी बहन ने मुझे बहुत बहुत हेल्प की। और ये सबसे बड़ा जो वेट लॉस का, आपकी हेल्थ का सबसे बड़ा एक औजार, एक शस्त्र हमारे पास है, वो है उपवास। उपवास, इट अंग्रेजी में उपवास जो हम रखते थे उसको इंटरमिटेंट फास्टिंग बोल दिया। तो मैं 16 घंटे 20 घंटे कुछ नहीं खाता था, पानी पीता था, ब्लैक कॉफी पीता था, ग्रीन टी पीता था, ना दूध शक्कर कुछ नहीं, चाय वाय कुछ नहीं, जूस नहीं, कुछ नहीं, फल नहीं। हमने क्या है, हमारे उपवास को थोड़ा मॉडिफाई कर लिया है, सिर्फ फ्रूट खा लेंगे, आज गेहूं नहीं खाना, आज ये नहीं खाना, नहीं कुछ नहीं खाना। और एक बहुत अजीब चीज़ होती है कि जब आप उपवास रखते हो 16 घंटे से ज़्यादा, तो आपकी बॉडी खुद अपने आप को रिपेयर करने लग जाती है। तो आपको, चाहे आप वेट लॉस भी नहीं करना चाहे, आपको हफ्ते में 1-2 दिन पूरा उपवास रखना चाहिए, जहां पे आप शाम को 7 बजे खा लो और अगले दिन 12-1 बजे खाओ, उससे आपकी बॉडी पूरी रीसेट हो जाएगी। तो उपवास मेरा सबसे बड़ा एक वो था। दूसरा, चिल्ला, थोड़ा ऑमलेट खा लिया, कुछ ड्राई फ्रूट खा लिए, एक चम्मच कोकोनट का तेल पी लिया। मेरे को प्रॉब्लम आई थी जब मेरा घुटना टूट गया था, बीच में पिक्चर शेल्फ हो गई थी, ये प्रोपागेंडा पिक्चर शेल्फ हो गई थी। <laughs> तो मेरा घुटना टूट गया। तो उसमें फिर मैं जब पड़ा रहा बिस्तर में आठ हफ्ते तो मेरा वजन बढ़ गया। एक तो रिवेंज ईटिंग होती है, बदले भावना से खाता है आदमी, भूखा मरता आदमी, फिर मोटा हो गया मैं। उसके बाद जब दोबारा शूटिंग शुरू हुई, अब मैं वॉक भी नहीं कर सकता था। वो जो मेरा वजन लूज किया वो मैंने किया, अ, फ-, अ, फास्ट इमिटेशन डाइट बोलते हैं उसको। उसमें सिर्फ और सिर्फ आप एक चम्मच नारियल तेल, एक चम्मच, अ, बादाम का घी और ज़्यादा ही मर जाओ तो दो काजू खा लो। वो मेरा काला पानी में मेरा डाइट था।
हा सिनेमा तुमच्याकडे आला होता ॲज अ ॲक्टर, म्हणजे ॲक्टिंगसाठी. आय थिंक मांजरेकर डायरेक्ट करत होते. असं काय झालं की या सिनेमाचं डिरेक्शन आपणच करावं असं वाटलं?
हो, बहुत लंबी कहानी है और वो मेरे पीछे चली गई है अभी। अभी ये पिक्चर मैंने ही कंसीव की है, मैंने ही डायरेक्ट की है, मैंने ही एक्टिंग की है और अपने खुद के पैसे डाले हैं। मैं ये पिक्चर अभी लोगों तक पहुंचाने में ज़्यादा इंटरेस्ट हूँ। जो हो गया उस पर मट्टी डाल के मैं बहुत आगे निकल चुका हूँ, जैसे कि सावरकर जी निकल जाते थे।
आम्हाला रणदीपबद्दल पण जाणून घ्यायला आवडेल की आपका बैकग्राउंड तो ऐसे कोई फिल्मी, अ, फैमिली से है नहीं, तो आप बॉलीवुड में कैसे आए?
जी। आ, मैं बचपन से मेरे को शौक था कि मैं एक्टर बनूं।
वो तो भारत के हर बच्चे को होता है।
आजकल होने लगा है सर, उस वक्त नहीं होता था। उस वक्त तो हरियाणा में तो लगता था कि जा ही नहीं सकते। हमारी थोड़ी लठमार बोली है, थोड़ा वो ऐसा एटीट्यूड ही नहीं है, तो वो बहुत प्रॉब्लम थी। और ऐसे ही कलाकारी में ऐसे ही रहना पड़ता है, तो वो बहुत प्रॉब्लम थी। मैं बचपन से इसमें था। मैं स्कूल में मैं, अ, अ, काफ़ी थिएटर करता था। हमारा बहुत बड़ा डिपार्टमेंट था, थिएटर डिपार्टमेंट स्कूल में, हरियाणा में एक स्पोर्ट्स स्कूल था, हॉस्टल में था मैं। वहाँ मैंने <clears throat> अपनी सिस्टर को, मैं भी था उस नाटक में, एक जोश करके पिक्चर आई थी ना ऐश्वर्या राय और शाहरुख खान की, तो उसमें ऐश्वर्या राय का रोल कर रही थी नाटक में, वेस्ट साइड स्टोरी नाम का नाटक था स्टेज पे। तो वहाँ पे मैं भी था उस प्ले में, मुक्काबाजी ये वो, उस वक्त ही मेथड एक्टिंग कर रहा था मैं अपने दोस्त में। स्टेज पे बॉक्सिंग होती थी, मुंह तोड़ देते थे एक दूसरे का। तो उस नाटक के बाद वो कंपटीशन चल रहा था, उसके बाद मेरी सिस्टर को बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड मिल गया। सब ऐसे कर रहे हैं, मैं ऐसे बैठा हूं वहां पे कि मैं कहा इसको मिल गया तो मेरे को भी मिल सकता है। तो वहां से मेरी चेष्टा बढ़ी और एक, अ, और फेमस होने की चेष्टा एक हमारे पड़ोस में क्या पंजाबी रेफ्यूजीज़, मतलब ये पाकिस्तानी पंजाबी रेफ्यूजीज़ थे, तो वो बहुत आए थे हरियाणा में, तो बहुत हैं, रोहतक में काफ़ी हैं, तो हमारे सामने वाले घर में भी वो रहते थे। तो मैं उनके बच्चों के साथ खेलता वेलता था, तो उनके जो दादाजी थे वो हमें खेलने नहीं देते थे। चोर सिपाही, ये वो अपना लुकन छिपाई, जो भी आप लोग खेलते हो, हम लोग खेलते थे, मतलब स्टापू, ये सब खेलते थे। <laughs> तो वो खेलने नहीं देते थे। तो एक दिन उनकी, उनकी डेथ हो गई और हमको लगा कि अरे हमारे ऊपर से तो गया डंडा। तो हम खेल वेल रहे थे, तो उनकी डेड बॉडी उनके वहीं घर के अंदर ही पड़ी थी, बाहर गेट के अंदर मतलब। और उनकी जो बीवी बैठी थी, दादी जो थी, और वो मक्खियाँ उड़ा रही थी उन पे से। तो मैंने देखा तो मेरे उस वक्त मुझे याद है, इतना छोटा था मैं, कि, कि ये तो मैं मरूंगा ना तो ऐसा नहीं होगा मेरे साथ, बहुत लोग देखने आएंगे। <laughs>
क्या उम्र थी उस वक्त?
अरे बहुत छोटी थी, मतलब सात आठ से, सात से भी नीचे होऊंगा मैं, पाँच छह साल का होऊंगा।
पत्नी मक्खियाँ उड़ा रही है और हम ऐसे सोए, ऐसा नहीं होगा।
नहीं, ऐसे अकेले में चले गए, आए थे यहाँ दुनिया में, चले गए, कोई जानता नहीं, कोई हजूम नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो मुझे वो बहुत वैसी सिचुएशन लगी।
एक्टिंग का जो शुरू हुआ तो स्कूल में तो शुरू किया, लेकिन हर बच्चा, मैंने जैसे कहा कि हर एक को एक्टर बनना होता है, मुंबई आना होता है, तो ये जो सफ़र था वो कैसा रहा?
आप ये सही कह रहे हैं, हर, हर बच्चा या हर इंसान बोलते हैं, क्योंकि बाद में भी हो सकता है ये, हर इंसान कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में अपनी शक्ल शीशे में देखता है और उसको ख्याल होता है कि यार तुझे तो एक्टर होना चाहिए था। ये होता है और ये ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगर आपको परस्यू करना है तो भैया मैं बता दूं, एक्टिंग की जो वो जॉब है बहुत ही कठिन है, काम है, कुछ और कर सकते हो तो वो कर लो, मेरी एडवाइस ये है। तो मैं, मेरे को वहाँ से, मैं ऑस्ट्रेलिया से वापस आया और मैंने पूरी कोशिश की थी मैं ना आऊँ, क्योंकि इंडिया में इकोनॉमी खुली नहीं थी, यहाँ पे दम घुटता था। तो मैं ऑस्ट्रेलिया से वापस मेरे को आना पड़ा। जब आया तो मैंने एक ऑडिशन दी जिसमें मेरे को लाइनें याद नहीं थी। मैं तो ऐसे ही, मीरा नायर बोल रही थी कि ये ये बात करनी है, ये वो, मैं भूल गया लाइन कौन सी थी, तो मैं जवाब देता रहा उनको, एक्टिंग करता रहा पढ़ने की। मैं कहा थोड़ा निकल जाएगा। तो फिर बोली कहाँ से पढ़ रहे हो? मैं कहा, मैं कहा पता नहीं। बोली कोई नहीं, रख दो, वेरी गुड। बोलती है अच्छा बैठो मेरे साथ सोफे पे, now flirt with me. मैं कहा अच्छा। मैं एक बार खड़ा हुआ, टी शर्ट वी शर्ट नीचे की, मैं कहा, अ, बोली वेरी गुड, सिलेक्टेड। मेरा रोल ही वो था मानसून वेडिंग में।
और मेरी सबसे बड़ी वो क्या हुई उसमें, मेरा ऑस्ट्रेलियन एक्सेंट काम आया, उनको एक्सेंट वाला एक्टर चाहिए था। वहाँ से इत्तेफाकन और या संजोग देख लो दुनिया का कैसे होता है भाई, मुझे नसीर साहब मिल गए। नसीर साहब का पहुंचा पकड़ लिया मैंने। फिर फिर मैंने उनको छोड़ा ही नहीं 10-15 साल। काम सीखने की मेरे अंदर चाह थी। मेरे पिताजी ने यही बोला था जब मैं ऑस्ट्रेलिया में था, तब बोला था उन्होंने कि भाई तुम ये <clears throat> वहाँ से फ़ोन किया था मैंने, पहले सेमेस्टर में फ़ेल हो गया था उधर में, तो मैंने फ़ोन किया, वो नहीं बताया कि फ़ेल हो गया। मैं पापा ऐसा है कि यहाँ पे ना एक्टिंग का कोर्स बहुत अच्छा है। तो उन्होंने सुनी मेरी बात, बोला भाई भांड बनना है तो यहीं आ जा, खर्चा भी करा रहा है, हमारे, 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 हमारे साथ तो रहेगा। तो मैं कहा नहीं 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 नहीं, मुझे वापस नहीं आना था। तो वापस आया मैं, मेरे को नौकरी वोकरी जो मैंने कोर्स किया था उसकी उनको दिखा दी अपॉइंटमेंट लेटर। मैं कहा अभी मैं एक्टर बनना चाहता हूँ। तो बोले देखते रहे मेरे को, थोड़ा बैठे दोनों, फिर उन्होंने एक दूसरे को देख के बोला भाई तूने जो करना है कर, बुढ़ापे में हमारे ऊपर बोझ मत बनना। तो ये उन्होंने मेरे को बोला। फिर मेरे को मानसून वेडिंग मिली, फिर नसीर साहब मिले, फिर मेरे को, अ, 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 वेनिस फिल्म फेस्टिवल में एक अमेरिकन प्रोड्यूसर मिल गया। वहाँ नाच गाना चल रहा था हमारी स्क्रीनिंग के बाद, तो मैं आगे बैठा, उसने बोला मुझे कि you are the only one who didn't seem like he was acting. मैं हिल गया। आज मुझे कोई बोले वो कॉम्प्लीमेंट है, मेरे को अक्ल ही नहीं थी ना किसी को बोलूं कि इसने मुझे ऐसे बोला है, <laughs> क्योंकि मुझे लगा कि यार मेरे को तो एक्टिंग ही नहीं आती, एक्टिंग सीखनी पड़ेगी। तो फिर मैंने काम नहीं किया किसी पिक्चर में। नसीर साहब के पैर में पड़ा मैं, सर मेरे को आपके थिएटर में काम करना है। तो वहाँ छोटी मोटी चीज़ें रिहर्सल विहर्सल करके धीरे धीरे स्टेज पे आ गए। स्टेज से फिर मुझे राम गोपाल वर्मा जी ने एक रोल के लिए बुला लिया। फिर वो बोले और कहीं काम मत कर। 3 साल मेरे को पैंतीस हज़ार रुपये की तनख्वाह पे रखते थे। 3 साल मैं घर, घर बैठा ऐसे थिएटर करता रहा। फिर विश्राम सावंत हैं एक, जिन्होंने डी और रिस्क करके पिक्चर बनाई थी। मेरे, मेरी डायरेक्शन की इंस्पिरेशन सबसे ज़्यादा विश्राम सावंत है। तो वो उसने बोला कि मैं एक कुछ फ़ोटो शूट करता हूँ इसका। वहाँ से वो डी बन गई और फिर रास्ते चले गए, काफिला बढ़ता गया, लोग जुड़ते गए, वो काम होता रहा। कई बार जैसे मैंने 23 साल के करियर में 11 साल में एक भी दिन सेट पे नहीं गया हूँ शूटिंग के लिए। तो इट इज़ अ स्ट्रगल. और आप एक भी दिन शूटिंग पे नहीं जा रहे तो ऑब्वियसली तुम्हारे बैंक में भी कुछ नहीं आ रहा है। तो वो परिस्थितियों की वजह से हुआ, काफ़ी बार मेरी चॉइस की वजह से हुआ कि नहीं मुझे ये तो करना ही नहीं है यार, मैं, मैं ना इसको देखता हूँ ना मुझे करना है। फिर परिस्थितियाँ ऐसी आई कि जो मना करते थे पहले वो भी हाँ करने लगे क्योंकि किचन भी चलाना है। तो वो तो खैर जर्नी चलती रहती है, जर्नी चलती। पर मैंने एक हमेशा सोचा था कि, अ, एक सीरियस अभिनय, नॉट सीरियस एज इन नहीं, पर एक रियलिस्टिक अभिनय, रियलिस्टिक थोड़ा हमारा सिनेमा ज़्यादा हो, उसमें से मेरा हमेशा से मेरा एक वो रहा है एम। और मैंने बनाई की भी हैं, ऐसे हाईवे हो गई, चार्ल्स हो गई, काफ़ी मैंने पिक्चरें, रियलिस्टिक पिक्चरें बहुत की हैं और लोगों को पसंद भी आई हैं। फिर मैंने एक और रियलिस्टिक पिक्चर खुद बना दी, जिससे कि मुझे लग रहा है अब आगे और भी मेरे ख्याल से एक फॉर्म बदलेगा, मेरी होप है ये। क्योंकि यूजली आप स्वतंत्रता सेनानी की पिक्चरें देखते हो ना, उसमें एक वो खिड़की से लाइट आ रही होती है, उसमें वो होती है धुंध सी होती है, वो पार्टिकल्स होते हैं, और सफ़ेद कपड़े पहन के कोई आपको ऐसे बताता था, मैं तो झेल नहीं सकता हूँ। मैं कहा तुम मेरे लिए मेरा हीरो मार रहे हो यार। तो मैंने इसमें बदला, कैमरा वैमरा ऐसे लगाया, म्यूजिक व्यूजिक, फ्रांस से म्यूजिक करा के लाया हूँ मैं, मतलब ताकि यंग लोगों के लिए पीछे मराठी रैप डाला है मैंने, संबाटा है।
हम्म. म्हणजे तुम्ही खूप पॅशनेटली पिक्चर बनवला आहे आणि प्रचंड मोठी जबाबदारी पेलली आहे त्या सिनेमाच्या माध्यमातनं. त्यामुळे अर्थात तुम्हाला खूप साऱ्या शुभेच्छा तुमच्या नवीन सिनेमासाठी आणि धन्यवाद.
Thank you, thank you very much, thank you, thank you.
Thank you so much आज कट्ट्यावरती आल्याबद्दल. आणि यानंतर माझा कट्ट्यावरती आपण इथेच थांबूया. Majha Katta presented by Quick Heal आणि Badhekar group, powered by Green Harvest, Bank of Maharashtra, Chandukaka Saraf jewels, Chitale दही, सुधीर मांडके लाईट हाऊस आणि सोनाई पशुआहार. ताज्या बातम्यांसाठी पाहत रहा ABP Majha.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.